टीवी एक्ट्रेस तुनिशा सर्मा की अचानक होई मौद से सब हैरान है। तुनिशा सोनी सब टीवी के सीरियल अली बाबाद दास्ताने काबूल में में एक्ट्रेस थी। बताय जा रहा है कि इस मशूर टीवी एक्टरेस ने सीरियल के सेट पर मेकप रोम में जान दे दी वज़ा का पता भी नहीं लग पाया है तुनिशा की उम्र महज 20 वर्ष थी तुनिशा ने चोटी सी उम्र में कई पॉपलर सीरियल्स और फिल्मों में काम करके अपने खास पहचान बनाई थी वहीं अचानक उनकी मौद की ख़वर से फैंस का दिल तूट गया है तुनिशा ने पहले मेकब रूम में मौद का फैसला लिया तुनिशा को फॉरान अस्पताल ले जाया गया लेकिन अपसोस उन्हें हॉस्पिटल में मृत खोशित कर दिया गया एक्टरेस के साथ काम करने वाले दूसरे सही होगी जब मेकब रूम पहुंचे तो दरवाजा बंद था उन्होंने कई बार आवाज दी जिसके बाद उन्होंने मेकब रूम का दरवाजा तोड़ा तो तुनिशा को ऐसी हालत ना पाया बताय जा रहा है कि तुनिशा सर्मा एक्टर शिविन नारेंग के साथ म्यूजिक वीडियो शूट कर रही थी तुनिशा कम उम्र में काम्याबी की उड़ान भर रही थी गेट्री नाव कैफ विद्यावालन जैसी एक्ट्रेस की फिल्मों में वो नजर आ चुकी थी फिल्हाल तुनिशा सोनी सफ टीवी के सीरियल अली बाबा दास्तान एकाबूल में शेहजादी मरियम का किरदार निबा रही थी तुनिशा फितूर बार बार देखो कहानी टू दुर्गा रानी सिंग दबंग थ्री जैसी फिल्मों में भी नजर आ चुकी थी फितूर और बार बार देखो में तुनिशा ने यंग कट्रीना कैफ का किरदार निबाया था कलर्स टीवी पर उनका सीरियल इंटरनेट वाला लब भी लोगों को खुब पसंद आया था तुनिशा ने सोनी टीवी के धारवाहिक महरण परताब के साथ चंद कुमर के रूप में अपना करियर शुरू किया उसके बाद वा कलर्स टीवी के चक्रवरती अशोक समराट में राजकुमारी अहिंकारा की भूमी का में नजर आई बताय जा रहा है कि तुनिशा मूल रूप से चंदिगल की रहने वाली थी और अपना करियर बनाने मुंबई आये हुई थी तुनिशा शर्मा सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव थी हमेशा खुश रहने वाली और सेट पर सभी के साथ हसी मजाग से बात करने वाली सेक्ट्रेस ने इस तरह का कदम उठाने की वज़र से सभी लोग सदमे में हैं अब सब यही कह रहे हैं कि आकिर क्या वज़े रही जो तुनिशा को अचानक इतना बड़ा कदम उठाना पड़ा निउस तक व्यूरो